राधे राधे दर्शकु ट्रिपाशक्ति आयुर्वेदा में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे जीप पर होने वाले चालों के बारे में और जानेंगे किसके कारण और लक्षन क्या है जीप के चाले जो हैं वो एक तरह का खुलावा घा होते हैं जो की जीप की सता के जीप के चाले जो असरिया तो किसी चोट या फिर पीट की बीमारी के कारण हो जाते हैं यह काफी पीड़ा दयक होता है और कई बड़ी बीमारीों का संकेश memous इसलिए इनको नजर अंदाज करना बिल्कुल सही नहीं होता है। जीप पर होने वाले चालो को काफी हद तक माउट दलसर का ही एक रूप माना जाता है। क्योंकि इसमें भी उसी तरह के चाले होते हैं। अब जानते हैं कि इसके लक्षन क्या है। इसके कई लक्षन हो सकते हैं। करना यह सब इसके लक्षन होते हैं। आप जानते हैं कि इसके कारण क्या क्या हो सकते है। सबसे पहला तो कुछ तेज घरम खाने या पीने से आपकी जीब में छाले हो सकते हैं। इसके अलावा किसी वाइरल संक्रमन की चपेत में आने से या अपने मूग की सपाई ठीक से ना करने पर किसी एंटिपायोटीक का जादा उपयोग करने से भी आपको दिक्कत हो सकती है। खाना खाते वक्त जीब कर जाने पर और अपने तांतों पर लगे ब्रेसेज पर बार बार जीब फिराने से आपको ये दिक्कत हो सकती है। लखने से भी ये दिक्कत होती है या दूसरों का जूटा खाने से या अगर किसी को बहुत ज्यादा तनाव है तो उसकी वज़ासे भी आपके मूग के अंदर लाल रंके चाले हो सकते हैं आपकी जीब पर ये समस्य हो सकती है। तो दोस्तों ये थे जीब पर होने वाले चालों के कारण और लक्षन। आज के इस वीडियो में इतना ही और ऐसी ही स्वास्त से जूड़ी और वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए क्रपाशक्ति आयुरवेदा। झालों के झालों कीजिए और लक्षन।